होली का फेस्टिवल हो और दही बड़ा और कांजी वड़ा ना बने, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँ दही बड़े की रेसिपी। मैं जिस तरीके से अपने घर में बनाती हूँ, आज मैं वो रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। हेलो दोस्तों, मैं हूँ रेनू, स्वागत है आपका मेरे किचन में। तो दही बड़े के लिए मैंने यहाँ पे ये मूंग की धुली हुई दाल ली है और मैंने यहाँ पे ली है उड़द की धुली हुई दाल। जो हमने दाल का रेशो लिया है वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। यहाँ पे मैंने दाल ली है 200 ग्राम moong ki daal ली है और 100 ग्राम मैंने धुली वाली उड़द की दाल ली है। भिगोने से पहले एक बार दाल को हम अच्छे तरीके से चेक कर लेंगे, बीन लेंगे, इसके अंदर कोई कंकड़ या गंदगी ना हो, फिर इसको हम भिगोएंगे। इन दोनों दालों को हम पानी से रगड़कर अच्छी तरह तीन चार बार धोएंगे, क्योंकि दालों के अंदर एक पाउडर सा होता है वो निकल जाए, इतना हमें धोना है। दाल को अच्छी तरीके से धोने के बाद इनको हमें अलग-अलग भिगोना है। कम से कम चार घंटे के लिए हमें दाल को भीगने का टाइम देना है ताकि दाल अच्छी तरीके से फूल सके। लगभग चार घंटे हो गए हैं, दाल हमारी अच्छी तरीके से फूल गई है। एक दाना उठा के दाल का हम देखते हैं, इस तरीके से तोड़ के भी देख लेंगे। अगर आसानी से टूट रहा है तो इसका मतलब हमारी दाल अच्छी तरीके से गल गई है। तो अब हमें दाल को पीसना है। तो जिस पानी में हमने दाल को भिगोया था वो पानी हम फेंक देंगे और पीसते समय हम दाल के अंदर पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे। अगर आपको लगता है कि दाल पीसने में प्रॉब्लम कर रही है तो आप एक से डेढ़ चम्मच तक पानी डाल सकते हैं। और दाल को हमें बिल्कुल बारीक पीसना है, दरदरा बिल्कुल नहीं रखना है। तो मैं एक बार आपको दाल का टेक्सचर दिखाती हूँ। इस तरीके की दाल हमें चाहिए, बिल्कुल क्रीमी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपके साथ एक टिप शेयर करना चाहती हूँ। यदि आप दाल पीसते हैं अपनी मिक्सी के अंदर और उसकी पावर 500 वाट की है तो उसके अंदर आप एक आइस क्यूब डाल लीजिएगा, लेकिन फिर आप पानी मत डालिएगा और उसके साथ में आप दाल को पीस लेना। यदि आपकी मिक्सी की पावर 800 वाट्स या 900 वाट्स की है तो आपको इसके अंदर पानी डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो मेरी जो मिक्सी जो 900 वाट्स की है तो इसलिए मैंने इसके अंदर आइस नहीं डाला, मैंने ऐसे ही पीस लिया है। अब इस दाल को जो हमने पीसा है एक परात में निकालेंगे और परात का साइज़ थोड़ा बड़ा होना चाहिए। मैंने दाल के अंदर वन फोर टी स्पून हींग भी डाला है। हींग डाल के हम दाल को फेंटेंगे, क्योंकि हमें दाल को फेंटना है और फेंटने के लिए हमारा हाथ इजीली चलना चाहिए, इतनी बड़ी परात हमारी होनी चाहिए। और जब हम दाल को फेंटेंगे तो दाल के अंदर हम कुछ नहीं डालेंगे, सिर्फ दाल को हमें फेंटना है जब तक उसका कलर ना चेंज हो। जब आपको लगे कि दाल का कलर चेंज हो गया और दाल हमारी हल्की हो गई है तो एक हम कटोरी लेंगे, उसके अंदर हम चेक भी कर लेंगे। थोड़ा सा दाल का टुकड़ा उठा के हम पानी के अंदर ऐसे डालेंगे और चेक करेंगे। यदि दाल हमारी तैर के ऊपर आ जाती है तो इसका मतलब हमारी दाल परफेक्ट है दही बड़े बनाने के लिए। और यदि ये नीचे बैठ जाती है तो थोड़ा सा हम दाल को और फेंट लेंगे। तो ये देखिए, हमने दाल का थोड़ा सा टुकड़ा इस पानी के अंदर डाला है तो ये ऊपर तैर रहा है, ये बैठा नहीं, तो इसका मतलब हमारी दाल परफेक्ट है दही बड़े बनाने के लिए। और अब डाल देंगे अदरक। यहाँ पे मैंने कद्दूकस करके रखा है तो एक टेबल स्पून ये अदरक है।
और साथ ही में डाल देंगे एक टेबलस्पून चिरौंजी, लेकिन चिरौंजी को आप साफ़ करके डालिएगा। और साथ ही में डाल रही हूँ मैं एक टीस्पून जीरा। ये प्लेन जीरा है, ये रोस्ट वाला जीरा नहीं है, जैसे हमारे मसालदान के अंदर होता है, हमने वही वाला जीरा लिया है। और इन सब चीज़ों को हम अच्छी तरीके से मिला देंगे ताकि सारी चीज़ें अच्छे से इस बैटर के अंदर मिक्स हो जाएं। और ध्यान रहे इस बैटर के अंदर हमें नमक बिल्कुल नहीं डालना। अगर हमने नमक डाल दिया तो बैटर हमारा पतला हो जाएगा और दही बड़े हमारे नहीं बन पाएंगे। जब सारी चीज़ें अच्छी तरीके से मिल जाएंगी तो इस बैटर को हम पाँच मिनट के लिए ढक के रखेंगे। तो जब तक हमने बैटर को पाँच मिनट के लिए रखा है, हम एक पानी बना लेते हैं जिसके अंदर हमें दही बड़े को डिप करके रखना है। तो यहाँ पे मैंने एक बोल के अंदर अपना नॉर्मल ठंडा पानी लिया है और इसके अंदर मैं डाल रही हूँ हाफ टी स्पून नमक डाल रही हूँ और हाफ टी स्पून डालूंगी इसके अंदर मैं कुटी हुई लाल मिर्च। ध्यान रहे इसके अंदर हमें कुटी हुई लाल मिर्च डालनी है, अगर ना हो तो आप घर की जो नॉर्मल मिर्च होती है वो डाल लेना। हाफ टी स्पून जीरा डाल रहे हैं और हम डाल रहे हैं पिंच इसके अंदर हींग। और जो हमने सारे मसाले डाले हैं इसको हम अच्छी तरीके से पानी के अंदर मिला देंगे। पाँच मिनट हो गए हैं। अब हम बनाते हैं दही बड़े। तो इसके लिए मैंने कढ़ाई में रिफाइंड ऑयल डाल दिया है और अब हम इन दही बड़ों को फ्राई कर लेंगे। साइज़ आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा जैसा भी रख सकते हो, लेकिन दही बड़े थोड़े बड़े साइज़ के हों तो देखने में ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो एक छोटा टुकड़ा हम डाल के देख लेंगे, उसको फ्राई कर लेंगे जिससे हमें ऑयल के टेम्परेचर का आइडिया हो सके। तो फ्रेंड्स एकदम परफेक्ट टेम्परेचर है। हम अपने जो दही बड़े बाकी के उनको फ्राई कर लेंगे। हाथ में पानी लगा लेंगे और इस तरीके से हम वड़ों को कढ़ाई में छोड़ते जाएंगे और हमें तुरंत ही इसके अंदर झारा नहीं लगाना, नहीं तो ये चिपक जाएंगे। हमें इन दही बड़ों को मीडियम टेम्परेचर पे फ्राई करना है। जब इन बड़ों के हल्के से साइड ब्राउन होने लगेगी तब इन्हें हम पलटेंगे और गोल्डन ब्राउन होने तक इनको हम फ्राई कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स परफेक्ट कलर आ गया, दही बड़े हमारे अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब इनको हम प्लेट में निकाल लेंगे। प्लेट में निकालने के बाद इन्हें हम ठंडा होने देंगे कम से कम 10 मिनट तक। जब ये 10 मिनट हो जाएंगे इन दही बड़ों को, तब जो हमने पानी तैयार करके रखा था मसाले वाला, जिसमें हमने जीरा, लाल मिर्च, नमक और सब डाल के रखा था, उसके अंदर हम इन दही बड़ों को डाल देंगे। तो लगभग 10 मिनट हो गए हैं, जो हमारे दही बड़े थे वो ठंडे हो गए हैं। अब हम इसको इन पानी के अंदर डाल देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं आपको एक और टिप देना चाहूँगी। यदि आपने इन दही बड़ों को गरम-गरम ही उस पानी के अंदर डाल दिया जिसके अंदर हमने जीरा, मिर्च, नमक डाल के रखा है, तो आपके दही बड़े के अंदर गुठली आ जाएगी। तो लगभग 45 मिनट्स हो गए हैं। इन दही बड़ों को हम पानी से निकाल लेंगे और अच्छी तरीके से निचोड़ लेंगे। अब इन दही बड़ों को हम छाछ के अंदर डिप करके रखेंगे। तो यहाँ पे छाछ मैंने नॉर्मल वाली छाछ ली है और छाछ मैंने अभी एक कप ली है। इस छाछ के अंदर हम थोड़ा सा नमक भी मिलाएंगे। अब इस नमक को हम छाछ में मिक्स कर देंगे अच्छी तरीके से। फिर इसके अंदर हम डाल देंगे दही बड़े जो हमने पानी के अंदर से निचोड़ के रखे थे।
और इन दही बड़ों को इन छाछ के अंदर कम से कम आधा घंटा के लिए हम डिप करके रखेंगे। तो जब तक हमारे दही बड़े सोख हो रहे हैं छाछ के अंदर, हम दही बड़ों के लिए दही बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने आधा किलो दही लिया है। मैंने अभी मार्केट वाला दही लिया क्योंकि उसके अंदर पानी की मात्रा कम होती है तो वो गाढ़ा दही होता है। अगर आप चाहो तो घर का दही भी आप यूज़ कर सकते हो। और इस दही के अंदर मैं डाल रही हूँ वन टीस्पून शुगर पाउडर, क्योंकि दही बड़ों का दही हल्का सा मीठा होता है। और साथ ही मैं डाल दूंगी मैं हाफ टी स्पून नमक। अब इस दही को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि दही हमारा एकदम क्रीमी हो जाए, इसके अंदर कोई गांठ और गुठली ना रहे। और यदि आपको बिल्कुल मार्केट जैसा टेक्सचर चाहिए, जैसे मार्केट में दही बड़े मिलते हैं, तो आप इस दही के अंदर दो से तीन टेबल स्पून अमूल की क्रीम भी डाल लेना। तो आइए अब इन दही बड़ों को सर्व कर लेते हैं। तो हमने एक सर्विंग प्लेट ली है, इसके अंदर मैं डाल रही हूँ दही बड़े जो हमने छाछ के अंदर भिगो के रखे थे, और ऊपर से डाल देंगे दही जो हमने अभी फेंट के रखा था। इन दही बड़ों को और भी टेस्टी बनाने के लिए मैं डाल रही हूँ दही बड़ा मसाला जो मैंने घर में बनाया था, और डालूंगी ऊपर से भुने जीरे का पाउडर, और ऊपर से खाते समय सर्व करेंगे सौंठ की चटनी जो हम मैंने आपको बनाना बताई है। और हमारे दही बड़े बिल्कुल मार्केट जैसे लगे, तो इसके लिए मैं डालूंगी ऊपर से बारीक कटा हुआ हरा धनिया और थोड़े से अनार के दाने। तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी दही बड़े की कैसी लगी आप इसे ज़रूर बनाएं और हमें कमेंट्स में बताएं ये आपको कैसी लगी। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं आपसे किसी एक नई रेसिपी के साथ में, तब तक हैप्पी कुकिंग।